व्रिंदावन में रमन रेती पुलिस चौकी के बरावर में परिग्रमा मार्ग पर बहु मंजिला इमारत के रूप में रश्यन बिल्डिंग इस्तित है इस बिल्डिंग में तमाम विदेशी भक्त भी रहते हैं तक्रीबन डेर्ड सो से अधिक परिवार इसमें रह रहे हैं बिल्डिंग के निर्माण, नक्षा और मतुरा व्रिंदावन विकास प्राधीकरण के आपचारिक ताइम पूरी ना किये जाने को लेकर मतुरा ब्रिंदावन विकास प्राधी करण इस बिल्डिंग सुआमी को कई बार नोटिस थमाए मगर संतोष जनक जवाब ना मिलने पर इस बिल्डिंग को सील करने की कारेवा ही शुरू कर दी है मंगलवार को इस बिल्डिंग की बिजली भी काट दी गई जिससे वहाँ निवास करने वाले लोगों में हडकंप मच गया उसी से परिशान हुए लोगों ने बुदवार को अपने अधिवक्ता को अपना पक्ष रखने के लिए जिला मुख्याले भेजा अधिवक्ता कुनाल शर्मा का कहना है कि प्रशासन इस मामले में पूरी तरह से निरक्षर है उसे नियम काईदे कानून का ग्यान नहीं है वकील सहम ने अपनी दलील देते हुए कहा कि सुप्रीम कोर्ट द्वारा पुनरवास की भी एक स्कीम बनाई हुई है उसी के अनुरूप प्रशासन को कारेवाही करनी चाहिए गर्मी के माहौल में 500 लोगों को जिसमें बुजूर्ग महिला बिमार, बच्चे, विदेशी सब शामिल है उनको सड़क पर ला देना उचित कारेवाही नहीं है उन्होंने हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट की दलीलें भी सामने रखी परन्तु डीम साब हो चाहें कोई हो जिलाप रशासन बिल्कूल उन्होंने कोई कारवाई उस पर की अब एकदम से जब वो अरेस्ट हुआ है हाई कोट में पी-ई-ई-ल डलने के बाद जब वो अरेस्ट हुआ है और अरेस्ट के बाद अब यह बुल रहे हैं कि हम जो है उसमें से 400 लोगों को बिल्डिंग में से निकालेंगे और कारवाई करेंगे जबकि हाई कोट में ऐसी कोई बात नी हुई थी हाई कोट का सीधा कहना था कि वाई दिस्टिक अथारिटी सिटिंग स्टिल और नॉट दूइंगे और यह बताएंगे कि हमने क्या किया किया है यह कारवाईयां कर रहे हैं जो कि अनेतिक है क्योंकि सुप्रीम कोट बोलता है कि पुरा कानून सुप्रीम कोट ने बनाया है जिसका पालन इनकी विचारों की बिजली काट दी गई उनको पूरी रात तडपना पड़ा उसमें बच्चे रह रहे हैं चोटे और महिलाएं हैं बूडे लोग हैं जो आज भी ऑक्सीजन पहें टोटल नंबर और फैमिलीज हैं 166 और तोल नंबर फैमिलीज हैं 514